जम्मू शहर से 120 किलोमीटर की दूरी पर भगवान शिव का सुधमादेव मंदिर स्थित है। इस मंदिर की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि यहाँ पर एक विशाल त्रिशूल के तीन टुकड़े जमीन में गड़े हुए हैं, जो कि पुरानी कथाओं के अनुसार स्वयं भगवान शिव के हैं। इस मंदिर का निर्माण आज से लगभग 2800 वर्ष पहले हुआ था और इसका पुनः निर्माण लगभग एक शताब्दी पूर्व एक स्थानीय निवासी रामदास महाजन और उनके पुत्र ने करवाया था। इस मंदिर में प्राचीन शिवलिंग, नंदी और शिव परिवार की मूर्तियां स्थापित हैं। इस मंदिर से पांच किलोमीटर की दूरी पर माता पार्वती की जन्मभूमि मानतलाई है। यहीं पर माता पार्वती का जन्म और शिव जी से उनका विवाह हुआ था। मान्यता है कि माता पार्वती इस मंदिर में अक्सर पूजा करने आया करती थी। पुरानी कथाओं के अनुसार कहा जाता है कि सुधांत नाम का एक राक्षस इस मंदिर पर माता पार्वती पर बुरी नीयत से आया था, इसीलिए भगवान शिव ने अपने त्रिशूल से उसका वध कर दिया था। उस त्रिशूल के तीनों टुकड़े आज भी मंदिर परिसर में खुले में गड़े हुए हैं, जिनका भक्त लोग आज भी जल अभिषेक करते हैं। मंदिर के बाहर ही एक पाप नाशनी बावली है, जिसमें पहाड़ों से बारह महीने पानी आता रहता है और ऐसी मान्यता है कि इसमें स्नान करने से सारे पाप नष्ट हो जाते हैं।